नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है हिंदी साहित्य का इतिहास। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे आदिकाल, नामकरण, विशेषताएं व साहित्यिक प्रवृत्तियां और Hindi ke pratham kavi और उनके प्रस्तोता। इससे पहले दोस्तों कि हम अपने लेक्चर की शुरुआत करें, मैं आपको बता दूं कि हम Nta ugc net hindi विषय के साथ साथ अपना हिंदी व्याकरण की एक सीरीज शुरू कर रहे हैं। I hope आप लोग उसको भी इंजॉय करेंगे और उसमें भी अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की। सबसे पहले हम पढ़ेंगे आदिकाल, उसका सामान्य सा परिचय। तो देखिए, आदिकाल को यह नाम किसने दिया था? ये दिया था आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, कई बार पूछ लिया जाता है कि आदिकाल को यह नाम किसने दिया, तो ये नामकरण दिया है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। हालांकि आदिकाल को अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग नामों से अभिहित करने की कोशिश की है, लेकिन सबसे उपयोगी और सर्वनाम्य, सर्वमान्य जो नाम है वो क्या है? वो है आदिकाल, और इसको दिया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। क्लियर है दोस्तों? अगले हैं देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिनका हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे प्रमाणिक इतिहास और विश्वसनीय इतिहास माना जाता है। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जो ये आदिकाल है ये प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जाता है। ठीक है, तो इनके कहने का मतलब क्या है कि जो प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था सी, अवस्था थी, वहां से क्या हुआ, हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ है। क्लियर है दोस्तों? अब आती है इसकी समय सीमा की बात कि कब से कब तक इसको निर्धारित किया जाए। हालांकि हमने काल विभाजन के वक्त अच्छे से देख लिया था कि कब से कब तक ये समय था, आदिकाल का, चाहे भक्ति काल का, चाहे रीति काल का, ठीक है ना। लेकिन जो इसका सर्वमान्य है देखिए समय, वो है 1000 से 1400 ईस्वी तक। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं 1050 विक्रमी संवत से 1375 विक्रमी संवत तक। तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो हमें इस चीज की भी थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं कि आदिकाल जो ये नामकरण है, क्या ये आदिकाल ही नामकरण है या अन्य विद्वानों ने इसको अलग नाम दिए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो काल विभाजन करके नामकरण करने वाले जो पहले इतिहासकार माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं दोस्तों? वो जॉर्ज ग्रियर्सन माने जाते हैं। और ये इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि भी मानी जाती है कि नामकरण के आधार पर सबसे पहले विभाजन किसने किया था? जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया था। और ये बहुत महत्वपूर्ण है, इस, इनको आपको याद करना है कि ग्रियर्सन ने सबसे पहले क्या किया था, ये नामकरण अपनाया था। ये नामकरण करने का की कोशिश किसने की थी? जॉर्ज ग्रियर्सन ने की थी। ठीक है दोस्तों, तो इनका जो नामकरण था इन्होंने जो आदिकाल को नाम दिया देखिए वो दिया इन्होंने चारण काल, ठीक है। लेकिन बहुत सारे विद्वान या बाद के जो इतिहासकार हुए हैं वो इस नाम को क्या मानते हैं कि ये अनुपयुक्त नाम है। क्यों है देखिए, क्योंकि इस काल का जो समय कहते हैं कि उसको तो वो 643 ईस्वी तक पीछे ले गए हैं, तो पीछे ले गए ना, इनका इतिहास आप देखेंगे कि 643 से ये शुरू करते हैं उसको, सातवीं से कहां तक आगे तक, तेरहवीं तक के आसपास तक का, ठीक है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि पीछे ले गए, किंतु उस समय की किसी भी चारण जो रचना या चारण प्रवृत्ति की रचना उसका वे कहीं उल्लेख ही नहीं कर पाते हैं। इसके लिए क्या, इसलिए क्या कहा जाता है कि इनका जो ये नाम है ये बहुत ही अनु, अनुपयोगी नाम है, मतलब उपयुक्त नहीं है ये, ठीक है ना। तो इसलिए जॉर्ज ग्रियर्सन के नामकरण को क्या कहते हैं कि वो उपयोगी नाम नहीं है, इसलिए उपयुक्त नाम आदिकाल ही है, ना कि चारण काल। क्लियर है दोस्तों। अगले आते हैं देखिए मिश्र बंधु। तो मिश्र बंधु ने नाम दिया प्रारंभिक काल। तो इनके नाम को भी उतना उपयोगी नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि इन्होंने सिंपली इस आधार पर कह दिया कि ये पहले का जो समय था उसको ही इन्होंने क्या मान दिया, प्रारंभिक काल नाम दे दिया। अगला नामकरण किया है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने, और ये लिखते हैं इसको बीज वपन काल। तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बीज वपन काल किसने कहा है आदिकाल को, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। हालांकि ये चीजें छोटी छोटी सी हैं, लेकिन कई बार एग्जाम में यहां से पूछ लिया जाता है कि ये नाम किसने दिया है, तो हमें इन चीजों की थोड़ी सी जानकारी होना जरूरी है। अगला नाम देखिए जो सबसे महत्वपूर्ण नाम है वो है वीरगाथा काल। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। देखिए दोस्तों, जब हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात करते हैं हम उनको बहुत विश्वसनीय प्रमाणिक मानते हैं, लेकिन यहां पर थोड़ी सी वो खुद भी इस चीज को एक्सेप्ट करते हुए नजर आते हैं कि ये जो नाम है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से कैसा है, विवादास्पद है। देखिए कैसे इनके जो नामकरण इन्होंने वीरगाथा काल कहा, उस नाम को जो थोड़ा सा जो हजारी प्रसाद द्विवेदी है डॉक्टर नगेंद्र, उसको क्या मानते हैं कि ये सही नहीं है। वो देखिए किस आधार पर मानते हैं, वो कहते हैं कि जिन रासो काव्यों को वो ये वीरगाथात्मक काव्य मानते हैं, कौन, रामचंद्र शुक्ल, वो क्या है, वो तो उनका वर्तमान स्वरूप तो क्या है, प्रमाणिक ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे वो खुद ही मानते हैं कि देखिए इन्होंने खुद लिखा हुआ है कि इस काल की जो साहित्यिक सामग्री प्राप्त है उसमें कुछ तो असंदिग्ध है और कुछ संदिग्ध। तो ये कई बार आ जाता है कि इसके संबंध में कहा, कहा गया है शुक्ल ने, ये कहा है इन्होंने आदिकाल के बारे में। तो देखिए कैसे ये कहते हैं कि कुछ उपलब्ध है और कुछ नहीं है, और इसीलिए तो बहुत सारे विद्वान कहते हैं कि जो पृथ्वीराज रासो है वो अप्रमाणिक रचनाएं हैं। तो इसलिए जो डॉक्टर नगेंद्र और हजारी प्रसाद द्विवेदी वो ये मानते हैं कि इसलिए जो चीज खुद ही शुक्ल जी मानते हैं कि वो अप्रमाणिक है, तो हम उसको वीरगाथा काल नाम कैसे दे दें, ठीक है ना। तो ये चीज है कि इसलिए इस नाम को वीरगाथा काल नाम कहना उचित विद्वान नहीं मानते। क्लियर है दोस्तों। अगला आता है सिद्ध सामंत काल। तो सिद्ध सामंत काल नाम किसने दिया था? ये दिया था राहुल सांकृत्यायन जी ने। तो राहुल सांकृत्यायन जो महापंडित के नाम से जाने जाते हैं, उन्होंने क्या नाम दिया था? सिद्ध सामंत काल। तो देखिए ये सिद्ध सामंत काल नाम इसको क्यों देते थे? देखिए सिद्ध स्वयं रचनाकार थे, जो रचनाकार थे उनको ये क्या मानते थे कि वो सिद्ध थे, ठीक है ना, और जो सामंत थे वो रचना के प्रेरक थे, है ना, इसलिए ये क्या मानते हैं कि इसलिए इसको नाम देना पड़ा सिद्ध सामंत काल। तो उस समय क्या हो गया था कि जो लिखने वाला है वो सिद्ध था और जो दूसरा सुनने वाला एक तरीके से सामंती जो वर्ग था वो क्या था, वो एक तरीके से उसका प्रेरक था। तो इसलिए इन्होंने इसको नाम क्या दे दिया, सिद्ध सामंत काल नाम दे दिया। परंतु ये नाम भी तर्कसम्मत नहीं मानते विद्वान, ठीक है ना, तो इसलिए इस नाम को भी अनुपयोगी माना जाता है। अगला नाम दिया है देखिए वीरकाल। तो वीरकाल नाम कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किसने दिया है, तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इसको दिया है। तो वीरगाथा काल और वीरकाल इसमें कोई अंतर नहीं है एक दूसरे का, ये सिर्फ इसका थोड़ा सा रूपांतरण रूप है, ठीक है, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया है ना, तो इसमें इन्होंने कुछ ज्यादा फेरबदल नहीं किया। फिर आता है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने देखिए क्या नाम दिया है, संधि एवं चारण काल। तो इन्होंने इसको दो नामों में विभक्त किया है, संधि एवं चारण काल, ठीक है, तो ये डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी कहते हैं। अगला देखिए अंतिम जो सुमन राजे जी कहते हैं, इन्होंने कहा है आदिकाल को आधार काल, मतलब एक तरीके से ये आधार है, वही नींव है, कौन, आदिकाल हिंदी साहित्य की, ठीक है, तो इसलिए सुमन राजे ने इसको नाम क्या दिया है, आधार काल नाम दिया है। तो ये थे दोस्तों कि अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से आदिकाल को नाम प्रदान करने की कोशिश की है, और इनमें से सबसे जो उपयोगी नाम है वो है आदिकाल, जिसको दिया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो ये तो हो गई नामकरण की बात। अब हम देख लेते हैं दोस्तों हिंदी के जो प्रथम कवि हुए, क्योंकि यहां पर हमने काल तो अब निर्धारित कर लिया कि कहां से कहां तक है। अब हम देख लेते हैं कि जो हिंदी का प्रथम कवि है वो कौन है और कौन सी प्रथम रचना हिंदी की माना जाते, जाती है, ठीक है। देखिए जैसे नामकरण जो है वो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से किया, ठीक वैसे ही इतिहासकार क्या मानते हैं कि जो पहला कवि था वो कौन था हिंदी साहित्य का, ठीक है, या हिंदी का जो पहला लेखक है वो कौन है। तो अलग-अलग विद्वान अलग-अलग को मानते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम कि शिव सिंह सेंगर, वो कहते हैं कि जो पुष्य या पुंड या जिसको हम कहते हैं पुष्पदंत, जो 7वीं शताब्दी में हुए, वो जो हैं हिंदी के प्रथम कवि हैं। कौन मानते हैं ये? शिव सिंह सेंगर। तो यहां से भी प्रश्न कई बार नेट में ना पूछा जाए लेकिन दूसरे एग्जामों में पूछा जाता है कि जा सकता है कि Hindi ke pratham kavi किसने किसको माना है, ठीक है ना। तो दूसरा है देखिए राहुल सांकृत्यायन। तो राहुल सांकृत्यायन मानते हैं कि जो सरप्पा हैं वो हिंदी के पहले कवि हैं और जिनका समय क्या था, सात सौ उनहत्तर ईस्वी, और यही सर्वमान्य है। हिंदी का जो पहला कवि किसको माना जाता है, सरप्पा को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, वो क्यों माना जाता है देखिए, क्योंकि सरप्पा की भाषा हिंदी के क्या थी, बहुत ही निकट थी, इसी कारण हिंदी का प्रथम कवि इनको माना जाता है। ठीक है, और इसके बाद हम देख लेते हैं जो गणपति चंद्र गुप्त थे, उन्होंने माना है शालिभद्र सूरी को, जिनका समय क्या है, ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी। तो ये मानते हैं कि जो ये पहले थे ये कौन थे, शालिभद्र सूरी थे, लेकिन ये उतना उपयोगी साबित नहीं होता। ठीक है, अगला देखिए रामकुमार वर्मा। तो रामकुमार वर्मा मानते हैं स्वयंभू को। ये हमने पीछे भी पढ़ लिया था कि स्वयंभू को किसने माना है पहला कवि, ये रामकुमार वर्मा ने माना है, और स्वयंभू का समय क्या था, आठवीं शती। अब आता है अगला हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इन्होंने माना है अब्दुल रहमान को। ठीक है, जिन्होंने जिनकी अब्दुल रहमान की प्रमुख रचना क्या कौन सी है, संदेश रासक। ये हम विस्तार से आगे पढ़ेंगे कि क्या क्या इन्होंने लिखा है। ठीक है दोस्तों, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी किसको मानते हैं, अब्दुल रहमान को। तो ये तो हो गया कि अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कवियों को क्या माना है, प्रथम कवि माना है हिंदी का। और अगर हम प्रथम रचना की बात करें तो हिंदी की जो पहली रचना है दोस्तों, यूं तो जो सरप्पा है वो पहले क्या है, कवि हैं, तो निश्चित तौर पर यह होना चाहिए था कि इनकी ही रचनाएं क्या होनी चाहिए थी, प्रथम होनी चाहिए थी। लेकिन जो सरप्पा हैं इनकी कोई भी रचना उपलब्ध नहीं है, और इनकी जो भी रचनाएं उपलब्ध हैं वे सभी क्या हैं, मुक्तक हैं। तो इसलिए जो पहली रचना मानी जाती है वो मानी जाती है श्रावकाचार, और जिसके रचनाकार कौन है, देवसेन, और ये 933 ईस्वी में लिखी गई है। तो ये था दोस्तों कि हिंदी के प्रथम कवि कौन है और उनके प्रस्तोता कौन है और हिंदी की प्रथम रचना क्या है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि जो आदिकाल है उसकी प्रवृत्तियां या विशेषताएं क्या थी, क्या क्या उसमें विशेषताएं रही आदिकाल में, आदिकालीन साहित्य में। देखिए सबसे पहले आता है कि ऐतिहासिकता का अभाव व कल्पना का अधिक्य। दोस्तों ये सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है आदिकाल की कि इसमें क्या था, ऐतिहासिकता कम थी, ठीक है ना। इसीलिए आप देखते हैं, देखेंगे हम आगे कि जब हम पृथ्वीराज रासो को ढंग से पढ़ेंगे या फिर अन्य रचना रासो साहित्य को पढ़ेंगे, वहां पर हम देखेंगे कि बहुत सारी रचनाएं और बहुत सारे उसमें तथ्य क्या हैं, वो काल्पनिक हैं न कि ऐतिहासिक हैं। उनको उनको एक तरीके से साहित्यकार ने क्या किया है, अपनी कल्पना में ही पिरोने की कोशिश की है, इसलिए उसमें ऐतिहासिकता कम और कल्पना अधिक हो गई है, और ये सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है आदिकाल की। दूसरा आता है वीर रस की प्रधानता और युद्धों का सजीव वर्णन। देखिए वीर रस की प्रधानता मतलब क्या होता था कि उस समय आप देखेंगे जितना भी जो आदिकालीन साहित्य है वो सब का सब रासो साहित्य को माना जाता है। और रासो साहित्य के किस तरीके का है, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे युद्धों के बारे में ही उसमें है, वीरता का ही वर्णन उसमें है। और तो यही चीज है, इसीलिए जो वीर रस की प्रधानता कहां पर मिलती है हमें, आदिकालीन साहित्य में मिलती है। और युद्धों का सजीव वर्णन, अगर युद्धों की बात होगी तो वीरता की बात तो होगी होगी ना। तो ये सबसे बड़ी विशेषता है किसकी, आदिकाल की। अगला देखिए श्रृंगार रस का प्राधान्य। तो श्रृंगार रस क्यों होता था प्रधान उसमें? प्रत्येक राजा या तो किसी राजकुमारी को या फिर किसी रानी को, किसी दूसरी सुंदर स्त्री को पाने के लिए क्या करते थे, आपस में युद्ध करते थे, ठीक है ना। और वही इसीलिए क्या है कि जो इतिहासकार या जो विद्वान थे वो क्या करते थे, वो राजाओं को रिझाने के लिए एक तरीके से करते थे, उनका वर्णन करते थे, सुंदरता का, रूप का वर्णन, ठीक है। तो इसलिए श्रृंगार रस का क्या हो गया उसमें प्राधान्य हो गया। आश्रयदाताओं की प्रशंसा। अब देखिए उस जमाने में जो लेखक होते थे वो क्या थे, वो राजाओं के सानिध्य में ही रहते थे और इसलिए वो राजा की मर्जी के खिलाफ ज्यादा कुछ लिख नहीं सकते थे, है ना। इसलिए वो आश्रयदाताओं की क्या स्तुति करते रहते थे और उनकी प्रशंसा में ही करते रहते थे और उन्हीं की प्रशंसा करने के लिए ही वो क्या है, ये श्रृंगार रस वगैरह का इस्तेमाल करते थे ताकि वो राजा क्या हो, उनसे खुश हो। तो इसलिए वो निरंतर, ये भी एक विशेषता मानी जाती है आदिकाल की कि वो आश्रयदाताओं की क्या करते थे, प्रशंसा करते थे। राष्ट्रीयता का अभाव, अब ये स्वाभाविक है कि जब आप राजा की ही प्रशंसा करने लगेंगे कि जनता क्या चाहती है वो चीज वहां पर आपको नहीं दिखेगी, तो आप जो साहित्य है उसमें भी वो बात नहीं झलकेगी। क्लियर है दोस्तों। और दूसरी बात यह भी है कि उस वक्त क्या था कि हमारा जो देश में क्या था कि अलग-अलग राजाओं के साथ अलग-अलग तरीके से बंटा हुआ था, है ना, अपनी अपनी रियासतों में बंटा हुआ था, तो इसलिए भी राष्ट्रीयता का क्या है एक तरीके से अभाव देखने को मिलता है, ठीक है। प्रामाणिकता संदिग्ध, संदिग्ध कि जो ये प्रमाणिक है, है ना, ये जो साहित्य, उसके बारे में भी बहुत सारी बातें हैं कि ये प्रमाणिक नहीं है, कुछ एक विद्वान नहीं मानते हैं, कुछ एक मानते हैं। तो ये भी क्या है कि ये उतना आदिकाल उतना जो साहित्य था वो उतना प्रामाणिक नहीं माना जाता है, ठीक है दोस्तों। ये भी इसकी एक प्रवृत्ति या एक विशेषता मानी जाती है। डिंगल पिंगल भाषा का प्रयोग। अब देखिए डिंगल पिंगल भाषा से क्या अभिप्राय है। जो भाषा अपभ्रंश और राजस्थानी से मिलकर बनती है उसको क्या कहा जाता है। देखिए आप इस चीज को ध्यान से सुनिएगा। डिंगल का मतलब है अपभ्रंश प्लस राजस्थानी, मतलब कि अपभ्रंश और राजस्थानी भाषा को कहा जाता है डिंगल, और ब्रज भाषा और अपभ्रंश इनको कहा जाता है पिंगल। तो कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जाता है, ठीक है ना। तो उस वक्त क्या होता था कि इसी भाषा का प्रयोग साहित्य में या जो रचनाकार थे वो करते थे, है ना। तो ये भी इसकी एक विशेषता है।
और अगला है छंदों का आधिक्य और अलंकारों में अतिशयोक्ति को अधिक महत्व। तो देखिए छंदों का आधिक्य होने के कारण जो पृथ्वीराज रासो है उसी को क्या कहा जाता है, छंदों का अजायब घर कहा जाता है, ठीक है। और कहते हैं कि जो चंद्रबरदाई थे उन्होंने एक तरीके से क्या कर दी थी, छंदों की बाढ़ सी ला दी थी। तो इसलिए हम देखते हैं कि जो आदिकाल में क्या था कि छंद छंदों का क्या था, आधिक्य हो गया था, ठीक है दोस्तों। तो इसके जो प्रमुख जो छंद थे दोहा, रोला इत्यादि इत्यादि, है ना, तो इन छंदों में क्या था, रचनाएं रची जा रही थी। तो अलंकारों में देखिए अतिशयोक्ति अलंकार को अधिक महत्व था। देखिए अतिशयोक्ति तो होनी ही थी, क्यों? क्योंकि जब वो इतिहास जो साहित्यकार हैं देखिए वो अगर राजाओं के सानिध्य में रह रहे हैं तो वो ऑब्वियस सी बात है वो उनके ही गुणगान गाएंगे। वो क्या करेंगे, अगर कुछ थोड़ी सी चीज को अधिक कहना मतलब है ना, वही है क्या है, अतिशयोक्ति। तो अलंकार, हालांकि इन्होंने और अलंकारों का भी प्रयोग किया है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर हम बात करें तो उसमें अतिशयोक्ति अलंकार को इन्होंने ज्यादा तवज्जो दी है। तो ये थी दोस्तों आदिकालीन की कुछ विशेषताएं व प्रवृत्तियां। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।